Good morning student, class 11th. हम संदी पढग रहा थे, स्वरसंदी तक पढ़ चुके थे, आप हमें वेंजन संदी पढ़ना है. अभी हमने स्वरसंदी में स्वर से स्वर का मेल होने वाले शाप्दिक परिवर्तन को देखा, अब हम वेंजन से वेंजन और वेंजन से स्वर के मेल से होने वाले परिवर्थन के रूप में वेंजन संदी को पढ़ते ही जैसे इन सब्दों के विच्छेत को देखे दिख्धन गज दिख्धन घज भगवत धन गीता भगवत गीता अचधन अज़ंत सद्धनवाणी, सद्धनवाणी, उत्धनभाटन उतगाटन, सचदनवाणी, वेंजन वर्ण के बाद स्वरिया वेंजन आने से वेंजन में जो विकार या परिवतन होता है उसे वेंजन संदी कहते है इसके नियम ये हैं का चा टा ता पा के बाद किसी भी वर्ग का तीसरा अत्वा चोथा वर्ड आये अत्वा या रालावा श्रया कोई स्वर आये तो का चा टा ता पा पहने ही अपने ही वर्ग के तृतिय वर्ग का गा में चा चा में अटा डा में और ता दा में वदल जाता है जैसे बाग में, सडधनमास, सडमास, जगद्धनात, जगदनात, उद्धनमत, उनमत दूसरा नियम है, उप्रिक उदानों में हमने देखा कि का, च, ट, त, पाके बाद, मा या ना आए तो वे अपने ही बर के पाचे वर्ण में बदल जाते हैं आब इन शब्दों को विच्छेद को पढ़िये नियम तीसरा है आपका देखे, तीसरा नियम है आपका यह आपका नियम है इन्हे नियम आपके नुबुक में लिखेज़ो और इन्हें याद कर लिजेगा नियम फोर उत धन्ष्वास उत्ष्वास ता धन्ष्वास ता के बाद शा हो तो ता के स्थान पर चा हो जाता है और शा के स्थान पर शा का शा हो जाता है जैसे उत धन्हार उत्धार ता धन्हार तत यदि तू के बाद हा हो तो तू का दू दा और हा का धा होता है इन सब्दों में विच्छित को देखे समधन पूर्म, समधन दे, संदे, समधन चय, समधन तोश, समधन गम, शंगम, पपधन चम, पंचम, विकिम धन चित, किन चित, ग्यातब भोकी मा के बाद उप्रतुदार में जो का के से मा तक वर्ग आए हैं वे इसपर्स वेंजन हैं जैसे अब ये परिवर्टन भी देखे, वी धन समध, विशम, अभी धन सेख, अविशेख, अधार आ अत्वा आ को छोड़ कर जग किसी अने स्वर के साथ सा आए, तो संदी होने पर सा के स्थान पर शा हो जाता है विशर्ग संदी को चुदार विशर्ग के इस प्रकार हैं विशर्ग का ओ में परिवर्दन, यशाहधन गान, यशोगान, मनाहधन जा, मनोज, मनाहधन हर, मनोहर, विशर्ग के पश्षात स्वर अत्वा बेंजन आने पर विशर्ग में जो विकारत पन होता है उसे विशर् विशर्ग का O हो जाता है। विशर्ग के बाद आगा मगा वर्ण आये है। विशर्ग के बाद आगा मगा वर्ण आये हैं। विशर्ग के बाद आगा मगा वर्ण आये तो विशर्ग के इस्थान पर रा हो जाता है। विशर्ग के बाद आगा विशर्ग के बाद आगा विशर्ग के इस्थान पर रा हो जाता है। कोई शर्ग के साथ विशर्ग में कोई परवेतन नहीं होता।